हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है सभी का bpsc Wallah में। और आज का जो सेशन है आपको 70th BPSC के लिए है कि मतलब कि कैसे है क्या है, इसके पीछे रीज़न ये है क्योंकि अब यहाँ पर चीज़ें अब फ्लो वाइज मेरा स्टार्ट हो रहा है, तो मैंने सोचा कि इस सेशन से ही चीज़ों को अब मैं शुरुआत करूँगा, है ना, क्योंकि टारगेट हमारा क्या है 70। सेशन स्टार्ट करने से पहले एक और भी बात को कहना चाहता हूँ कि जो बच्चे 70 या 71 की भी तैयारी कर रहे हैं या 72 के भी तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि 70 लिखा हुआ है तो सेम है, पैटर्न लगभग सेम होता है, आप लोग को भी इसके बारे में जानकारी है। तो एक एक चीज़ों पे हम लोग जोर देंगे, बात करेंगे, सब कुछ यहाँ पर बातें करेंगे, एवरीथिंग, प्री मेन सिलेबस सब कुछ। तो जो बच्चे एकदम न्यू है उनके लिए है सेशन, जो बच्चों को पता है सब बहुत चीज़ों की जानकारी है उनके लिए भी है सेशन, ठीक है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं यहाँ पर। <clears throat> अब सबसे पहले अगर मैं बात करूँ 70th BPSC, तो दो तीन चीजें अब कंफर्म हो चुका है। यहाँ पर प्री एंड मेंस का जो यहाँ पर प्री दिख रहा है, प्री का डेट अब 30 सितंबर को एवरी ईयर है और मेंस का डेट एवरी ईयर, ठीक है। अगर मैं 70th BPSC की बात करूं तो आपका एग्जाम होगा 30 सितंबर 2024, क्लियर। और मेंस की बात करूं तो 3 से 7 जैन के बीच 2025। सुनना बड़ा अच्छा लग रहा है नहीं कि 2023 में है, 25 में मेंस है, कुछ ज्यादा ही तैयारी करने का आपको मिलेगा मौका। देखिए अब चीजें क्या है, ये BPSC जैसे यूपीएससी में क्या होता है, यूपीएससी भी इस प्रकार से क्या करता है, कैलेंडर देता है, अगर नहीं भी देता है तो लगभग उसके आसपास का होता है, वीक का डेट चेंज होता है। तो एक जो एस्पिरेंट्स है उनको पहले से पता होता है कि मुझे इस डेट में प्री देना है, इस डेट में मुझे क्या देना है, मेंस देना है, है ना। तो दिमाग में जब पहले सब चीजें चली आएंगी ना, तो होता क्या है कि तैयारी करने में बहुत आसान होता है। तो एक चीज चेयरमैन जी ने बहुत ही बेहतर किया है, कम से कम चीजों को क्या कर दिया, आसान बना दिया है कि आपको एक प्लान स्ट्रेटजी तैयार करने में क्या हो गया, यहाँ पर चीजें पहले से भी पता चल गई कि यहाँ पर हमें प्री और मेंस। तो प्री के लिए आपको टाइम दिख रहा होगा, दिसंबर अब बीतने वाला है ना, 2023 खत्म होने वाला, 24 से स्टार्ट है, तो आपको लग रहा होगा कि यार अभी भी हमारे पास 9-10 महीने हैं। लेकिन पलक झपकते ही पता चला कि आप लोग कहिएगा कि अगले ही दिन अब आपको पीटी की तैयारी है। और प्री का एग्जाम भी अब आप लोगों ने देखा है, अगर मैं 69 की बात करूं तो चीज़ें काफ़ी चेंज हुई है, चाहे वो साइंस के क्वेश्चंस में हो, चाहे आपको इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन में हो, पॉलिटी के कई सारे कुछ सेक्शन में हो, ज्योग्राफी के भी कुछ सेक्शंस में आपको चीज़ें चेंज मिली है। ओवरऑल कहने का मतलब ये है कि आपको जो भी तैयारी अब करनी है वो आपको एक फाउंडेशन, मतलब एक पकड़ बनाकर, एनसीईआरटी बेसिक चीज़ों का पकड़ बनाकर प्री मेंस के साथ चीज़ों को लेकर चलना होगा, ठीक है। अब ताकि ये जो गैप मिल रहा है ना, ठीक है, आपको गैप क्या मिल रहा है, आपको गैप मिल रहा है कंप्लीट यहां पर अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, मतलब 3 महीने का आपको गैप वो दे दे रहे हैं। तो इसमें क्या करना है, डीआई प्रैक्टिस करना है, एसए प्रैक्टिस करना है, है ना, मेंस का करंट रेंट का प्रैक्टिस यहां पर चीजों को लेकर करना है, क्लियर। यहां पर अब आते हैं, अब कुछ इंपॉर्टेंट यहां पर तीन चीजें इस पर हम लोग बाद में बात करेंगे, लेकिन उसके पहले कुछ सिलेबस को डिस्कस कर लेते हैं। सिलेबस को डिस्कस कर लेते हैं। सिलेबस आपका क्या है भाई प्रारंभिक परीक्षा में? तो सिलेबस आपका प्रारंभिक परीक्षा यानी प्री में 150 क्वेश्चंस होते हैं, एक नंबर का होता है, है ना। निगेटिव मार्किंग हो चुका है माइनस वन बाई थ्री, और इसमें जो है इस बार भी आपको लगभग 90 के प्लस आपको कट ऑफ गया था। कहने का मतलब ये है कि 150 क्वेश्चन में प्रारंभिक परीक्षा जिसमें लगभग सब क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपको 10 क्वेश्चन होते हैं मैथ्स के और 140 नंबर होते हैं आपको जीके जीएस, है ना। जो न्यू बच्चे हैं उनके लिए बता देता हूं, ठीक है। 10 क्वेश्चन मैथ, 140 क्वेश्चन जीके जीएस, इसमें करेंट वगैरह बिहार वगैरह सब कुछ, ठीक है। इसके बाद आपको मेंस का यहां पर क्या होता है एग्जाम है, मुख्य परीक्षा मेंस, जो कि यही, ये आपको केवल पासिंग, ये पास हो जाइए खेल खत्म, इसका कोई मार्क्स फाइनल एग्जाम में नहीं जुड़ता है। मार्क्स कहां से जुड़ना शुरू हो जाता है? यहां से, उसमें हिंदी पेपर में भी नहीं, इसमें केवल क्या करना पड़ता है? पास। खेल कहां से स्टार्ट होता है? तो GS paper one and GS paper two plus S, ठीक है, प्लस इंटरव्यू। तो ये आपका सेक्शन है और ऐच्छिक विषय आप वही चुन सकते हैं जो आपकी मर्जी, कोई भी आपको इसमें नहीं है, ये भी पास ही करना होता है अब, ठीक है। इसके अलावा सामान्य अध्ययन वन में क्या है, सामान्य अध्ययन टू में क्या है, समझ जाइएगा भाई, जो भी नए बच्चे हैं, पुराने बच्चों को तो जानकारी होगी। सामान्य अध्ययन वन में है आपको इतिहास, उसकी संस्कृति, जिसमें आपको आर्ट एंड कल्चर वगैरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सेकंड है आपको करेंट अफेयर और थर्ड वन is statics, ठीक है, आपको बहत्तर नंबर का होता है। तो ये तीन सेक्शन आपको होते हैं पेपर वन में। पेपर टू की बात की जाए, पॉलिटी होता है, इकोनॉमिक्स एंड ज्योग्राफी आपको यहां पर होता है, इसके अलावा साइंस टेक होता है। कहने का मतलब कि इसमें भी करेंट की भूमिका होती है, ठीक है, क्योंकि साइंस टेक करेंट से रिलेटेड पूछ देता है, ज्योग्राफी पॉलिटी भी क्या करता है, साइंस आपको करंट से रिलेटेड ही पूछता है जनरली। तो अगर मैं बात करूं पेपर वन पेपर टू, तो आप लोग को यहाँ पर चीजें पता चल गई होंगी। आप लोग अगर बहुत ही जाइए तो आप वेबसाइट पर भी देख सकते हैं, bpsc के ऑफिशियल वेबसाइट पर मौजूद है, वहीं से ही ये आपको स्क्रीनशॉट लिया गया है। या फिर आपको क्या करना है, इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए, यहां से देख लीजिए। बाकी क्लास में तो हम लोग करेंगे ही, कल से प्रथम बैच स्टार्ट भी है, है ना मेरा। अब देखिए, अब आते हैं पॉइंट बाय पॉइंट, फिर हम लोग एक एक चीजों पर बात करेंगे। आप लोग में से कितने बच्चे हैं थोड़ा सा बताइए, तो 70 दे रहे हैं, कितने बच्चे 70 दे रहे हैं? इंग्लिश बैच आया हुआ है सक्षम, कितने बच्चे हैं 70 दे रहे हैं बताइए भाई, प्यारे बच्चों, प्यारे हैं ना। चलिए सबसे पहले अगर मैं प्री की बात करूं, प्री क्लासेस, प्री क्लासेस नहीं प्री एग्जाम, क्या क्या बुलवाते रहते हैं आप लोग, प्री एग्जाम, ठीक है, यानी तीस सितंबर।
कुछ सेक्शन जो है अलग रंगा हुआ है, कुछ सेक्शन थोड़ा सा अलग रंगा हुआ है, है ना। इसके पीछे रीजन है, इसके पीछे मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि यहां से आपको बहुत सारी चीजें क्लियर होंगी। थोड़ा सा आराम से बात करेंगे, थोड़ा सा आराम से बात करेंगे, ठीक है। अब देखिए, सबसे पहले हिस्ट्री की बात करें तो यहां का थोड़ा सा इंपॉर्टेंस बढ़ जाता है। इंपॉर्टेंट क्या है, थोड़ा सा बढ़ जाता है। यहां से ऑन ऑन एवरेज लगभग आपको 25 प्लस क्वेश्चन ऑलवेज रहते हैं, ठीक है। On on average 25 plus question always रहते हैं। इसके अलावा current affair 25 plus always, Bihar special with current affair लगभग 20 से 22 प्रश्न ऑलवेज। साइंस टेक ने इस बार भैया कमाल कर दिया है, ये भी 25 प्लस ही रहता है, कभी 28 कभी 30, इस बार 30 दिया था फिर से। पार्ट वन वाले के लिए भी है। ज्योग्राफी लगभग 15 क्वेश्चन, पॉलिटी लगभग 10 क्वेश्चन, इस बार इकोनॉमिक्स में 10 प्लस पूछा था, मिसलेनियस 8-10 होते हैं, ठीक है। मैथ आपको होता है 10 फिक्स रहता है, ठीक है। इसी में 19-20 रहता है, इसी में 19-20 करके रहता है। 19-20 कहने का मतलब है कि हो सकता है कि कभी 23 पूछ दे, है ना, ये हो सकता है कभी 20 पूछ दे। कहने का मतलब ये ओवरऑल आपको सेक्शन रहता है। अगर आपको प्री पास करना, आपने एक मेरा शॉर्ट्स भी देखा होगा, उसमें मैंने वो बताया भी है, आप देखिएगा फिजिक्स वाला में एक शॉर्ट्स, उसमें मैंने बताया भी कि अगर आपके पास 4 सब्जेक्ट का कमांड है, अगर 4 सब्जेक्ट आपने कमांड कर लिया है ना, तो आप प्री के दौड़ में, रेस में एकदम आगे रहिएगा। वो कौन सा 4 है? History, current affair, Bihar special with current and आपको साइंस, साइंस टेक। तो बहुत कम चांसेस मिसलेनियस में होता है ना, खेल कूद से संबंधित है ना, कौन सा पुस्तक क्या है, कभी कभी ये सब पूछता है, वो सब मिसलेनियस में आता है, तो वहां से प्रश्न होते हैं 2-3। अगर history, current affair, Bihar special और Bihar current and science tech plus science, अगर इस पे आप लोग का कमांड हो गया तो मुझे नहीं लगता है bpsc का प्री आपसे रुकेगा, कभी नहीं रुक सकता है और ना ही कोई रोक पाएगा। इवन आपको bpsc भी चाहे कि हाँ कुछ जादू मंत्र करके फलना का एकदम प्री रुकवा देना, नहीं रुकेगा अगर आपके पास इस 4 सब्जेक्ट का कमांड होगा। मतलब कि लगभग 100 क्वेश्चन का कमांड रखे हैं और इधर भी आपको दो बन ही जाते हैं तो आपका नहीं रुक सकता है, है ना। तो जो भी नए बच्चे हैं वो थोड़ा सा देखिएगा कि क्या हम इस 4 सब्जेक्ट पे कमांड कर सकते हैं। बैचेस में मैं तो आपको यहां पर 3 चीजों को तो मैं ही खत्म कर देता हूं, हिस्ट्री, करंट अफेयर, ज्योग्राफी, <laughs> 3 चीज मैं ही यहां पर निपटा दूंगा। तो बाकी और सब्जेक्ट के अलग अलग अच्छे अच्छे आपको यहाँ पर चीजें हो जाएंगी। ये तो खैर अलग बात है कि आपको कहाँ से, ये कहीं से अगर आप पढ़िएगा तो अब ये है। अब मैं एक एक सब्जेक्ट की बात करता हूं कि कैसे, क्या आपको कमांड यहां पर बनाना है ये बताइए, क्योंकि अब देखा गया है कि क्वेश्चन जो है अब फैक्चुअल बहुत उस तरीके से नहीं पूछे जा रही है।
देख रहे हैं कि नहीं आप लोग कि फैक्चुअल जो क्वेश्चन है वो उस तरीके से नहीं पूछी जा रही है। अगर हिस्ट्री के क्वेश्चंस को कुछ देख लीजिए अभी तो हिस्ट्री में वैसे चीजें थी, लेकिन अगर अन्य सब्जेक्ट में देखिएगा तो नहीं था। इवन आपको ज्योग्राफी के क्वेश्चन भी काफी कंसेप्चुअल पूछे गए, कुछ कुछ क्वेश्चन तो काफी अच्छे थे, बनाए भी थे आप लोग, पढ़े हुए थे। तो आइए हम लोग इसी पर एक एक सब्जेक्ट पे बात करते हैं विथ मेंस, है ना, मेंस के साथ बात करते हैं एक एक सब्जेक्ट पर। बिहार स्पेशल भी तो आप पढ़ाते हैं, बिहार स्पेशल यहां पर वरुण सर पढ़ाएंगे, हाँ बहुत ही शानदार जबरदस्त। हम्म। तो आइए हम लोग एक एक चीज पे बात करते हैं। पहले सबसे पहले इतिहास। अब देखो, अब आप लोग को क्या करना है, आप लोग को इतिहासकार बनना है, प्रशासक बनना है, क्या बनना है? आप लोग को गहन अध्ययन रखना है इतिहास का, या पढ़ें स्मार्ट तरीके से और bpsc निकाल ले। मुझे लगता है कि ऑप्शन बी ऑलवेज आप लोग चुनिएगा, है ना, बी ऑप्शन ऑलवेज चुनिएगा कि स्मार्ट तरीके से पढ़ें, मुझे नहीं चाहिए गहन अध्ययन, पढ़ लेंगे बाद में सिलेक्शन लेना, है ना, जनरली यही होता है। मुझे इससे क्या मतलब है कि पूरा डीप नॉलेज ले ले। जैसे आप जाइएगा तो आपको बहुत सारे लोग दिख जाएंगे इस फील्ड में कि डीप नॉलेज तो है लेकिन सिलेक्शन नहीं पाया। कभी किस्मत की भी बात होती है और कभी होता है कि स्मार्ट नहीं खेल पाए। मुझे लगता है कि आप लोग जो है स्मार्ट खेलिए, और स्मार्ट खेलेगा तभी स्मार्ट बनिएगा, और स्मार्ट तो आप लोग हैं ही, है कि नहीं स्मार्ट आप लोग, ये बताइए। तो इतिहास में अगर मैं बात करूं तो तीन सेक्शन में हम लोग इसको बांटते हैं, प्राचीन भारत, मध्यकालीन Bharat, ancient history, medieval, and third one is very important, वो है आपको आधुनिक भारत यानी आपको मॉडर्न हिस्ट्री। ठीक है, देखिए भाई राइटिंग नहीं समझ में तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। हाँ, प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत, आधुनिक भारत, ये सभी को पता होगा, इसके बारे में सबको जानकारी होगा। मैं इसको क्यों लिख रहा हूं, मैं एकदम बेसिक से आप लोग करवा रहा हूं, ठीक है। आ, लेकिन अब क्यों मैं ये बता रहा हूं, इसके पीछे देखिए कैसे स्मार्ट खेलते हैं। आइए इसको हम लोग देखते हैं कि कैसे स्मार्ट खेलते हैं, स्मार्ट कैसे खेला जाता है। देखिए स्मार्ट खेलने का मतलब है कि मध्यकालीन अगर मैं भारत की बात करूं तो यहां पर प्रश्न की संख्या बहुत ही कम होती है। प्री में मुश्किल से दो से तीन प्रश्न होंगे, मेंस में इसका वेटेज नहीं होता है। अब मैंने कई कुछ ऐसे बच्चों को देखा है कि पूरा मिडावल हिस्ट्री पढ़े हुए, मां अकबर बाबर पूरा एकदम पढ़ लिए, बीरबल तिरबल दिल्ली सल्तनत पूरा डीप, कोई मतलब नहीं। पढ़िए ठीक है, नॉलेज के लिए पढ़ो, अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन क्या आप bpsc की तैयारी करें तो क्या आप वाकई में स्मार्ट खेल रहा है? बिल्कुल नहीं। क्यों? क्योंकि यहां से प्रश्न बहुत कम होते हैं। तो देखिएगा ना कि कई लोगों को देखिएगा कि वो बोलते हुए नजर आएंगे कि मैंने मध्यकाल भारत पढ़ा ही नहीं था, इसीलिए नहीं पढ़ा था। क्यों? क्योंकि वेटेज बहुत कम है। अब आप कहिएगा सर आप क्या बोल रहे हैं कि नहीं पढ़ना चाहिए, बिल्कुल पढ़ना चाहिए, लेकिन बहुत गहन अध्ययन तक नहीं पढ़िए। क्यों? क्योंकि जो आप अपना टाइम यहां पर दीजिएगा उस टाइम को आप यहां पर शिफ्ट कीजिए अपने।
क्योंकि आधुनिक भारत से क्या होता है, आधुनिक भारत से सबसे पहली चीज तो ध्यान रखिएगा कि आधुनिक भारत से तो आपका प्री में तो क्वेश्चन होता ही है लगभग अठारह उन्नीस, मेंस में भी वहीं से खेला जाता है। अब इस बार अगर मैं 68 के मेंस की बात करूं तो आपको शॉर्ट क्वेश्चंस कितना मायने रखा है इस बार, जिसने अगर बहुत ही अच्छा से डीप पढ़ा होगा उसका देखो कितना बेहतर तरीके से गया होगा, है ना। तो क्यों ना हम लोग अपना पूरा एनर्जी यहां पर लगाए, ऊर्जा यहां पर लगाए। एंशियंट हिस्ट्री की जहां तक बात है तो एंशियंट का भी वेटेज क्या होता है, कम होता है, लेकिन मोर देन मिडेवल। तो हमें प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत पढ़ना है, प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत पढ़ना है, लेकिन बहुत ज्यादा डीप नहीं। जैसे एक बार मैंने पढ़ा दिया या कहीं से भी आप पढ़ लिए, एक बार मान लीजिए आपने पढ़ लिया, नोट्स आपके बन गए, उसको करो। मान लो कि अभी टाइम है तो एक रिवीजन के लिए पढ़ लो, लेकिन उस पर यह नहीं कि बहुत ज्यादा टाइम दो। क्यों? क्योंकि अगर वो टाइम अगर आप यहां पर दीजिएगा, यहां पर दीजिएगा तो आपके लिए ज्यादा अच्छा होगा। आप एनसीईआरटी को यहां पर क्या कर लीजिए, खत्म कर लीजिए, एनसीईआरटी को कर लो खत्म, मस्त। और हाँ, एनसीईआरटी से याद आया कि आप लोगों को मैं ये बताना चाह रहा हूं कि पच्चीस तारीख क्रिसमस है, क्रिसमस मना रहे हैं क्या आप लोग? चेहरे से तो लग रहा है पूरा क्रिसमस मना रहे हैं। तो एक काम करता हूं, मंगलवार को 26 दिसंबर को मैं एक टेस्ट रखता हूं, एनसीईआरटी क्लास सिक्स पढ़ कर आइएगा, कहीं से भी पूछूंगा। एनसीईआरटी क्लास सिक्स कहीं से भी पढ़ कर आइएगा, मैं टेस्ट लूंगा bpsc Wallah चैनल पे। शाम में नहीं लूंगा, शाम में तो क्लास होगा, लगभग 12 बजे के आसपास लूंगा, ठीक है। bpsc Wallah चैनल में एक बजे के आसपास मंगल यानी 26 तारीख को आप लोग का एनसीईआरटी का क्लास सिक्स का टेस्ट लूंगा, इतिहास का। हम्म क्लियर? 26 दिसंबर एक पीएम एनसीईआरटी क्लास सिक्स का टेस्ट होगा, ठीक है। ध्यान आ गया इसलिए बोल दिया। तो हमारा क्या काम है, आधुनिक भारत को पढ़ना। अब आपके सामने एक दिमाग आएगा कि सर फिर प्राचीन भारत के लिए क्या पढ़ें। देखो, प्राचीन भारत के लिए आप रामशरण शर्मा जी की पुस्तक पढ़ सकते हैं, ठीक है। और मध्यकालीन के लिए आप लोग क्या कर सकते, पुस्तक पढ़ा कीजिए, पुस्तक ऑलवेज पढ़ा कीजिए, नोट्स पे डिपेंड मत रहा कीजिए। सतीश चंद्रा, ठीक है, एनसीईआरटी की पुस्तक आती है, पढ़िएगा इनको। और बाकी आपका नोट्स, क्वेश्चन नहीं छूटेंगे आपके, don't worry, question नहीं छूटेंगे। मॉडर्न हिस्ट्री के लिए क्या करना है, स्पेक्ट्रम की आप पुस्तक ले लीजिए इंग्लिश वाले, ठीक है, स्पेक्ट्रम की पुस्तक रख लीजिएगा। और हिंदी वाले आप चाहे तो एस के पांडे, इसलिए क्योंकि तथ्यात्मक है, bpsc थोड़ा सा तथ्यात्मक पूछता है, तो आप चाहे तो एस के पांडे पढ़ सकते हैं। एक बिपिन चंद्रा की ट्वेल्थ की आती है, वो इसको पढ़ना ही पढ़ना है, यहां पर छूट गया है, ठीक है, एनसीईआरटी में लिख देता हूं यहां पर।
बिपिन चंद्रा, ठीक है, इसको ले लीजिएगा। बुक की मैं बात करूं तो इसको जरूर से ले लेना, बुक है कि नहीं। एसके पांडे कर सकते हैं, बट ये इंपॉर्टेंट है भाई एनसीईआरटी, क्योंकि ये क्या करते हैं, स्टेटमेंट आजकल पूछने का चलन कर दिया है ना, और स्टेटमेंट पूछेगा पूछेगा तो यहां पर बहुत हेल्प मिलेगा। एनसीईआरटी से एक आपको पकड़ बनता है, तो NCERT is very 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 important, ठीक है। बुक पढ़ने की आदत डालिए, मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा हूं कि एकदम क्लास करो केवल नोट्स ही पढ़ो, बुक पढ़ने की आदत ऑलवेज डालो। देखिएगा कि सभी लोग आपको ये सजेशन जरूर देते हैं, है ना, बुक पढ़ना चाहिए। आप लोग जो है कि एक एक चीज पर शिक्षकों पे डिपेंड हो गए, वो चीजों को खत्म कीजिए। <coughs> अब आते हैं second one, current affair, free class test होगा, हाँ जी, करंट अफेयर। आइए इस पर भी हम लोग थोड़ा सा आइए, थोड़ा सा नजर डालें करंट अफेयर, जो कि आप लोग का सबसे ज्यादा आप लोग मुझसे पूछते हैं, भाई मैं क्या करूं। मैं आप लोग को ऑलवेज एक मैसेज करता हूं ग्रुप में कि करंट अफेयर फलना पढ़िए, सब कहेंगे उस समय थम्सअप देंगे, ये देंगे, दांत चियारते हुए एकदम इमोजी डालेंगे, लेकिन चार दिन बाद फिर से कि सर करंट अफेयर में क्या पढ़ा जाए सर, है ना, करंट अफेयर में क्या पढ़ा जाए सर। तो देखिए करंट अफेयर जो है सबसे इंपॉर्टेंट है, कब से कब तक पढ़ा जाए। अब आपका एग्जाम है तीस सितंबर, अभी से ही पढ़ना चलो, मतलब एक साल तो पढ़ना ही चाहिए का, एक साल तो पढ़ना ही चाहिए, ठीक है, एक साल कम से कम। आप चौदह महीना का ही पढ़ लो, पंद्रह महीना भी पढ़ो, लेकिन एक साल तो कम से कम पढ़ना चाहिए। हाँ सर, वरुण सर, उनका नाम वरुण नहीं है, वरुण है। सबसे पहले तो सर का एग्जैक्ट नाम है पढ़िए, वरुण सर है। को बोलिए टाइम चेंज करने के लिए सात बजे, ठीक है सर को मैं बोलूंगा, ठीक है, मैं सर से रिक्वेस्ट ही करूंगा ना, बोल दूंगा भाई बच्चे का रिक्वेस्ट है, क्या नाम है भाई। <coughs> अब इसको तैयार कैसे करें, तो देखिए करंट अफेयर के लिए सबसे पहले कई सारे आपको यूट्यूब चैनल्स होंगे, कई सारे आपको अन्य चैनल्स होंगे, बहुत सारी चीजें यूट्यूब के तो इतने भरमार है कि मुझे नहीं लगता उतना किसी सब्जेक्ट का भरमार होगा यूट्यूब, है ना। तो यूट्यूब से तो आपको बहुत सारी चीजें मिल जाएंगी, तो वो तो एक अलग है कि चलो भाई इससे मुझे मिल जाएगा, है ना। लेकिन आपको क्या करना है कि करंट अफेयर को पहले सबसे पहले सेल्फ डिपेंडेंट होइए। आप लोग कि इतनी ज्यादा आप लोग डिपेंडेंट हो गए ना शिक्षकों पे या किसी चीज पे कि आप लोग अब एक एक चीज के लिए डिपेंड किस पे हो, यूट्यूब पे हो। एज फॉर एग्जांपल मैं आपको एक बता, जैसे नोटिफिकेशन आया किसी भी मान लो वैकेंसी का नोटिफिकेशन है 69 का ही चलो आया था। अब हम लोग के समय क्या होता था कि हम लोग नोटिफिकेशन देखते थे, अपना पढ़ते थे। अब बच्चे क्या डिपेंड हो गए हैं कि नोटिफिकेशन है, खट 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 यूट्यूब खोलो, है ना, वहां से पहले खुद से, कहने का मतलब है कि खुद पे पहले निर्भर हो, बाकी तो हम लोग हैं ही। वही चीज आपको करेंट अफेयर में भी है कि पहले आप खुद से कीजिए एक साल का, बाकी तो फिर हम लोग शिक्षक हैं ही, आपको निचोड़ कर देना वो तो हमारा काम है ही, लेकिन खुद से करोगे ना तो चीजें ज्यादा आप लोग को थोड़ा सा मेहनत तो करना पड़ेगा ना यार, पेन तो रगड़ना पड़ेगा, पेन रगड़ोगे तभी काम चलेगा। तो देखिए कहाँ गया यार, एक आपको यहां मैंने लिखा है प्रतियोगिता दर्पण, ठीक है, ये देखो प्रतियोगिता दर्पण लिखा हुआ है ना, प्रत्येक मंथ, प्रत्येक मंथ, एवरी मंथ आप लोग को क्या करना है, यहां पर इस बुक को ले लेना है। अब आप कहते हैं कि सर इसको पढ़े कैसे, एक मेरा वीडियो है, मैं बोलिएगा तो मैं बता दूंगा कि पढ़े। वैसे इसको पढ़ने का जो तरीका है वो क्या है कि इसके लास्ट में बहुत सारे बैंकिंग के, पीओ के या अन्य एग्जाम के क्वेश्चन आंसर होते हैं, उसको अगर हटा दीजिएगा तो आपको काम के 70-80 पेज ही होते हैं। अगर मैं 80 पेज की बात करूं तो इस 80 पेज को खत्म करना है आपको 30 दिन में, कर नहीं लोगे आप लोग। अगर आप इस टारगेट रखो कि 4 पेज पर डे पढ़ना है, 20 दिन में खत्म हो जाएगा आपका, 20 दिन में खत्म, ये पूरा प्रतियोगिता दर्पण खत्म। फिर उसका क्रक्स क्या है हम लोग बता देते हैं, मैं, मेरा तो आता ही है प्रतियोगिता दर्पण सीरीज, इसमें भी डाला हूं मैं अभी वाला, तो ये तो मैं बता ही दूंगा आप लोग को कि इसका इंपॉर्टेंस क्या है, क्या क्या इसके मतलब वो कोर एरिया क्या है, प्री और मेंस के लिए। सुबह अगर देखिएगा तो डेली करंट अफेयर्स में वरुण सर आपको एनालिसिस भी करवाते हैं मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, है ना, तो वो तो हम लोग कर ही रहे हैं। शाम में मेरा भी सेशन 10:30 बजे, आज भी 10:30 बजे आपको एक सेशन है। क्या है, इतिहास में आजादी के बाद पहली बार 78 सांसदों को क्या किया गया, निलंबित, क्यों किया गया, क्या रीजन, सब बताएंगे हम लोग, तो वो आपको मेंस में पकड़ में काम आएगा, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि जो आपको 80 पेज है इसको खुद से पहले खत्म कीजिए, प्रतियोगिता दर्पण लो, क्रॉनिकल लो, जो भी एक मैगजीन है ले लो, ठीक है, यहां पर ले लीजिए, खुद से पढ़िए प्रत्येक मंथ, यानी अभी से ही इसको ठान लो कि मुझे खुद से करना है, ठीक है। बाकी तो हम लोग कराते हैं वो अलग है, इसको आपको सेल्फ करना है। क्या करना है, सेल्फ। अब इसके बाद मैं दो यहां पर मैगजीन डाला हूं, है ना, एक आपको दृष्टि मैगजीन दिख रहा होगा, ये मान लो ऐसी आता है, और एक ये है। अब इसको क्यों डाला हूं, इसका क्या रोल है, क्या सर इसका रोल है, आप तो स्पीडी स्पीडी बोलते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट रोल है।
वो जो आप प्रतियोगिता दर्पण पढ़ रहे हो, एवरी मंथ पढ़ रहे हो, उसमें आपको क्या जा रहा है, उसमें जो सबसे बेस्ट चीज आपके क्या हो रहा है कि आपको चीजें नॉलेज हो रही है प्री और मेंस के हिसाब से। जब आप ये क्या है, ये आपको समझो कि नोट्स है आपका, स्पीडी क्या है, इसलिए मैं क्या करता हूं मंथ के आसपास मैं इसको पढ़ाना शुरू कर देता हूं जब एग्जाम रहता है। तो ये भी क्या आता है, एग्जाम के वक्त ही आता है। जैसे आप देखिएगा यूपीआरओ का एग्जाम है, यूपीआरओ का एग्जाम है ना, देखिएगा कि ये बुक नजर आएगी और लोग खरीदते हैं इस बुक को फिर, ठीक है, इस बुक को क्या करते हैं, खरीदते हैं। हिट बुक है, काफी बहुत अच्छी बुक है, लेकिन ये ऑलवेज के लिए नहीं है। ये क्या कर सकते हैं आप, ये मंथ वाइज खरीद सकते हैं लास्ट में, और इसको भी एग्जाम के, मतलब ये सब एग्जाम ओरिएंटेड है। एग्जाम है पढ़ लीजिए, है ना। पहले से हमने प्रतियोगिता दर्पण या क्रॉनिकल या कोई भी एक मैगजीन पढ़ रखा है, एग्जाम के टाइम इसको पढ़ रखा है, तो इससे क्या होता है करंट अफेयर से कि हमें क्या होता है, चीजें याद आ जाती है। जब आप लोग कहते हैं ना सर करंट कहाँ से पूछा है, वही करंट तो सब बच्चे बना रहे हैं, वही करंट के क्वेश्चन तो बच्चे सौ प्लस भी नंबर ला रहे हैं, ला रहे हैं ना, कैसे ला रहे हैं, तो फिर वो भी अच्छा है। तो कहने का मेरा मतलब ये है कि अगर आप इस तरीके से अगर करेंट को करना शुरू कर दीजिए तो करेंट आपसे नहीं छूटेगा। अब प्रॉमिस कीजिए आप लोग कमेंट में कि आप लोग इस चीज को कीजिएगा कि नहीं कीजिएगा, बताइए, प्रॉमिस कीजिए, कीजिएगा ना। आ, चेहरे से तो पसीना निकल रहा होगा सबके। अब आते हैं Bihar special. Bihar special VVVI है, क्यों है? क्योंकि यहां से अगर मैं विथ करेंट की बात करूं तो करेंट अब प्लस नॉर्मल जीके मतलब बिहार जीके, तो इस दोनों को मिलाकर लगभग 20 प्लस क्वेश्चंस होते हैं। क्या होते हैं? अरे एक दो बार पढ़ो, एक बार में थोड़ी याद होता है, एक बार में किसी को याद नहीं होता है भाई। कभी कभी <laughs> चीजों को पढ़ना पड़ता है, रेगुलर पढ़ना पड़ता है, रेगुलर पढ़ना पड़ता है। हम्म, हिंदी मीडियम है ना, कोई दिक्कत की बात नहीं, मैं भी तो हिंदी मीडियम को ही पढ़ाता हूँ, अच्छा बात है ना। आप ही लोग कहते थे ना कि सर हम लोग बहुत लकी हैं कि सर आप हिंदी मीडियम के हैं, ठीक है। Bihar special GK and current 20 plus, यहां से तो क्या सब कुछ पूछता है? नहीं पूछता है। तो करंट अफेयर तो आपको यहां पर मैगजीन से या फिर हम लोग करा देंगे, ठीक है। करंट अफेयर के आप लोगों को अलग से टेंशन नहीं लेना है। यहां पर फोकस कहां पर होना है? यहां पर फोकस होना है इसका करंट में बजट आता है, बजट से क्वेश्चन होता है पहला। सेकंड वन is इतिहास, हिस्ट्री बिहार का, and third one is geography. गजब कर्सिव लिखा हूं भाई, है ना, ज्योग्राफी। अब आप लोग कहते हैं सब बिहार का पॉलिटी क्या है, एक ओवरव्यू इसका, बिहार ओवरव्यू, ठीक है।
अब कई बच्चे कहेंगे सर बिहार का इकोनॉमिक्स, बिहार का, बिहार का इकोनॉमिक्स, बिहार का पॉलिटी कुछ नहीं होता है। बिहार के इकोनॉमिक्स का कंसेप्ट वही है जो आप पढ़ते हैं जनरल इकोनॉमिक्स में। बिहार के आपको आ, नहीं विशाल या दुकुल आप लोग इंग्लिश मीडियम के हैं, हाँ आंसू मत चुआई है आप लोग भी, हाँ साथ हैं, don't over acting मत कीजिए भाई यहाँ पर। तो बिहार का इकोनॉमिक्स क्या होगा, जीडीपी जीएनपी थोड़ी बदल जाएगा, डाटा बदलेगा, है ना। वहां पर आपको पर कैपिटा इनकम जो है वो थोड़ी चेंज हो जाएगा, कंसेप्ट कंसेप्ट सेम रहता है। बिहार का इकोनॉमिक्स ऐसा कोई कंसेप्ट नहीं है। बजट पढ़ लीजिए, बिहार का इकोनॉमिक्स हो गया, है ना। तो आप लोग जो कहते हैं इकोनॉमिक्स पढ़ना है तो वो जो कंप्लीट इकोनॉमिक्स पढ़िएगा ना वही बिहार में भी काम आता है। उसी तरीके से पॉलिटिक्स, क्या मुख्यमंत्री, गवर्नर, विधानसभा, विधान परिषद के इसके क्या आर्टिकल चेंज हो गए? नहीं। नियम चेंज हो गए? नहीं। जो ऑल ओवर इंडिया में लगेगा वो बिहार में भी लगेगा। चेंजेस क्या हो जाते हैं, मात्रा, कि यहाँ पर विधान परिषद में कितने सदस्य, विधानसभा में कौन है, प्रथम कौन है, दूसरे कौन है, प्रथम दलित कौन है, प्रथम मुस्लिम कौन है, प्रथम आपको आ, आ, बिना कांग्रेस के कौन थे, मतलब इसी प्रकार से क्वेश्चन सेम ही चीज होता है, अलग से कुछ नहीं होता, ठीक है। हम्म तो ध्यान रखिए इस चीज को। तो कहने का मतलब यह है कि ये तीन पोर्शन अगर आपने कर लिया अगर बिहार स्पेशल से, तो आपके बिहार स्पेशल से क्वेश्चन नहीं छूटेंगे। ये आप लिख कर ले लीजिए, कभी नहीं छूटेंगे। बिहार स्पेशल क्वेश्चन आपके कभी नहीं छूटेंगे, ठीक है। इस चीज को ध्यान रखिएगा। 20 प्लस क्वेश्चन इसमें आराम से आपको बन जाता है। अब इसको आपको फॉलो क्या करना है, तो देखिए भाई इम्तियाज अहमद का सबसे बेस्ट ऑब्जेक्टिव, इसका न्यू वाला ऑब्जेक्टिव जरूर लेना। बिहार स्पेशल के लिए कोई बुक लेना चाहे नहीं लेना, ये जरूर लेना, है ना। इसमें एक सब्जेक्टिव भी आता है, आप चाहे तो सब्जेक्टिव ले सकते हैं, लेकिन सब्जेक्टिव में बहुत अब डाटा वगैरह इतना पुराना होता है ना कि बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। उससे अच्छा आप चाहे तो क्राउन का ले सकते हैं, केबीसी नैनो का ले सकते हैं सब्जेक्टिव, इसमें आपको डिटेल्स होता है। लेकिन क्राउन में एक समस्या कि इसमें फैक्ट आपको गलत डाल देता है कहीं कहीं, हर जगह नहीं है, कहीं कहीं है। अब हम लोग तो चीजों को पकड़ लेते हैं, आप लोग कहीं चीजों को ना पकड़ पाए तो गलत पढ़ लें। इससे अच्छा है कि भाई आप पहले तो इम्तियाज अहमद को फॉलो करें, इसके ऑब्जेक्टिव, नया वाला ऑब्जेक्टिव, पुराना वाला अगर है, अगर आपने हड़प्पा से निकाल कर पढ़ाई शुरू किया है, लूसेंट हो या बिहार स्पेशल की किताब हो, अगर हड़प्पा सभ्यता के पहले का है तो उसको हटाकर अभी वाला ले लो, मॉडर्न एरा वाला, मतलब 2023 24 23 में आया है वो ले लीजिए, बिहार स्पेशल इम्तियाज अहमद। ऑब्जेक्टिव लिखा होगा। एक्चुअली ये वर्कआउट की है रजनीश कुमार, इनकी करेंट भी आती है बिहार की, बहुत अच्छी होती है, तो आप इसको जरूर से ले लीजिए, अभी ले लीजिए, ठीक है। हाँ तीन साल पुराना है ना, नहीं अभी वाले में सबसे बेस्ट क्या है ना कि अभी वाले में जो सबसे बेस्ट है कि इन्होंने बहुत सारे फैक्ट को इंक्लूड किया है। और bpsc में देखा गया है कि वो ज्यादातर क्या करते हैं कि यहीं से क्वेश्चन उनके राइज रहते हैं, ज्यादातर डाले जाते हैं। मैंने ये चीज को ऑब्जर्व किया, इसलिए देखिएगा कि जो मैं बिहार स्पेशल आप लोगों को पढ़ाता हूं उसमें जो फैक्ट्स बहुत होते हैं वो क्यों एग्जाम में आ जाते हैं, क्योंकि आपको जो फैक्ट इधर उधर से ढूंढ ढांड कर आपको करता हूं, ठीक है, क्लियर। चलिए, तो बिहार स्पेशल में आप लोग डिटेल्स के लिए सुधीर लाल जी की पुस्तक आती है बिहार स्पेशल, वो पढ़ सकते हैं। इम्तियाज अहमद सबसे बेस्ट है, न्यू वाला ले लेना है, हड़प्पा वाला आपको पास होगा तो उसको फिर कहीं हड़प्पा में जाकर दबा दीजिएगा, डोंट वरी। अब आते हैं science, one of the most important topic है भाई। इस बार तो साइंस ने पसीने छोड़ा दिए स्टूडेंट के साथ साथ सभी शिक्षकों के भी, मतलब उनकी किसी की गलती नहीं, स्टूडेंट की नहीं, क्यों? क्योंकि आउट ऑफ सिलेबस पूछ दिया था। क्या पूछ दिया था? साइंस टेक पूछ दिया था पीटी में, कभी नहीं पूछता है, मतलब एक आध सवाल होते थे, ठीक है, एक आध सवाल होते थे, लेकिन इस बार इसने क्या कर दिया, कमाल कर दिया। पच्चीस प्लस क्वेश्चन पूछा है जिसमें बीस प्लस क्वेश्चन साइंस टेक पूछ दिया कि लो बनाकर दिखाओ, है ना, बड़ा आए थे डिजीज पढ़कर, हेल्थ पढ़कर, है ना, बड़ा यूनिट पढ़कर घुसे हुए हो, थोड़ा सा बनाकर दिखाओ भाई साइंस टेक। तो साइंस टेक के प्रश्न क्या थे इस बार, जबरदस्त, है ना। तो साइंस जिसका जिसका था सबका एग्जाम में मुंह कैसे हुआ, ऐसे, हाँ, बाल कैसे खड़ा हुआ सबका, ऐसे, और इसीलिए थोड़ा सा कटअप भी क्या हुआ था, डाउन हुआ था। इतिहास के क्वेश्चन चूंकि बहुत आसान थे इसलिए थोड़ा सा इतिहास के, के कारण थोड़ा सा चीजें आ गई थी, लेकिन इस साइंस ने क्या कर दिया था, कमाल कर दिया। तो साइंस के चार चीजें आपको जनरली होती हैं, फिजिक्स, भौतिकी, रसायन, जीव विज्ञान और साइंस टेक, ठीक है। हाँ देखिए मुंह लटकाए हुए हैं अभी भी। तो physics, chemistry, bio and science tech, ठीक है। तो साइंस के जो है ये पोर्शन आपके लिए वीवीवीआई है, चाहे प्री हो या मेंस हो, यहां से क्वेश्चंस रहता है, ठीक है। तो इस बार जिसने क्या गेम किया कि साइंस टेक पूछ दिया, तो अब आप लोग में से ऐसा नहीं करना है कि सब क्या किए कि तीनों चीज को छोड़कर, अब ऐसा नहीं करना कि आपने फिजिक्स छोड़ दिया, केमिस्ट्री छोड़ दिया, बायो छोड़ दिया, साइंस टेक को रटे जा रहे हैं पूरा, ऐसे कर गए एग्जाम में बैठे हैं, पता चला कि साइंस टेक का छोड़कर पूछ दिया ये तीनों फिर से कि लो, तो फिर ऐसा मुंह ना बने, मुंह अब ऐसा बने, इसके लिए क्या है, एकदम प्रिपेयर है। हाँ, और बाल भी एकदम अजय देवगन की तरह, बिल्कुल।
ठीक है, तो कहने का मतलब यह है कि आप ये चारों सेक्शन पे वर्क करना होगा, चाहे प्री हो या मेंस। हम लोग क्या करते थे या ऑलवेज, क्योंकि पूछता नहीं था ना इसमें, मैंने क्या कहा कि स्टूडेंट की गलती नहीं थी या शिक्षकों की भी गलती नहीं थी, क्योंकि ये पोर्शन आता ही नहीं था। अगर मान लीजिए कि ये पोर्शन अगर पूछता तो आप पढ़कर भी नहीं जाते, कहते कि अरे यार आता है नहीं, कि क्यों बिना मतलब का हम लोग टाइम बर्बाद करें, हाँ मोए मोए हो जाएगा। <coughs> तो मोए मोए ना हो तो आप लोग को ऐसे पढ़ के जाना। तो इसके लिए जो सबसे बेस्ट चीज है वो है एनसीईआरटी। एनसीईआरटी पर पकड़ बनाइए, इससे बेस्ट सॉल्यूशन नहीं है। एनसीईआरटी और भारती भवन। भारती भवन आप जाइएगा ना बिहार के किसी भी शॉप पे, हम्म, टोपी पहन के पहुंच गए भाई राघव, तो भारती भवन जाएगा किसी भी शॉप पे तो आपको मिल जाएगा। जो आप लोग नाइन्थ एट सिक्स एट नाइन में पढ़ते हैं ना भारती भवन की पुस्तक, उसका भी साइंस बहुत अच्छा है, ठीक है, <coughs> बहुत अच्छा। उज्जवल, आप लोग का क्वेश्चन लूंगा मैं, पहले मैं एक बार पढ़ा दूं। तो देखिए ये साइंस के एनसीईआरटी के पुस्तक हैं, ऐसे दिखेंगे, आप लोग ले लीजिएगा। बाकी साइंस के जो शिक्षक होंगे वो आपको जरूर करेंगे। अब भारती भवन के ऐसे पुस्तक है, भारती भवन के ऐसे पुस्तक है, ठीक है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो भारती भवन या फिर आपको एनसीईआरटी, इसको फॉलो करो। इसके अलावा तीसरे चीज को फॉलो मत करो, आपको सब क्वेश्चन यहां से आ जाएगा, इवन मेंस भी आ जाएगा, आपका साइंस टेक भी यहीं पर हो जाएगा। सिक्स से लेकर ट्वेल्व तक, पहले सिक्स टू एट पढ़ो, फिर नाइन टेंथ पढ़ो, फिर इलेवन ट्वेल्थ पढ़ो। ये नहीं कि सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक एकदम रटे जा रहे, नहीं। शिक्षक जो भी आपके होंगे वो आपको बताएंगे कि कैसे करना है, क्योंकि मैं इसमें एक्सपर्ट नहीं हूं, मैं एक्सपर्ट हूं आपको हिस्ट्री ज्योग्राफी में, करंट में, वहां पर मैं आपको कर दूंगा। बट बुक ऐसी पढ़ना चाहिए, क्योंकि ये क्या हो जाता है, हाई स्टैंडर्ड में आ जाता आने लगता है ना। तो एट सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक के पुस्तकों को पढ़िए, तीन सेक्शन में बांटकर। पहला सिक्स टू एट अगर आपने पढ़ लिया तो रिवीजन करो, उसके बाद नाइन टेंथ, इसके बाद इलेवन ट्वेल्थ, किसी भी में। इतिहास भी आप लोग देखे होंगे कि आप लोग को ज्योग्राफी पढ़ा रहा था एनसीईआरटी का, याद होगा। जब हम लोग नाइन टेंथ में घुसे तो आप लोग का बाल खड़ा होने लगा था, होने लगा था कि नहीं? इसके पीछे रीजन क्या थे कि जो वर्ड्स थे वो उन्होंने थोड़ा सा टफ डालना शुरू कर दिया। जो सिक्स क्लास से क्या था, को रिलेटेड था, और आप लोग चूंकि एक बार पढ़ते तो आजीवन याद रहता है, आप लोग की क्वालिटी है ये, हाँ, तो इसलिए आप लोग के पसीने छूटने लगे चूंकि आजीवन याद था। तो कहने का मतलब ये है कि आपको सिक्स सेवन एट थोड़ा सा बेसिक होता है, नाइन टेन थोड़ा सा स्टैंडर्ड और इलेवन ट्वेल्थ स्टैंडर्ड होता ही है।
सभी सब्जेक्ट का आपको एनसीए, आपको सब मार्केट में जाइए, सिक्स सेवन एट पहले ले लो, ठीक है। आपके पास मान लो पैसे नहीं है या घर में भी नहीं मिल रहा है या बहुत सारा बुक लेकर अभी जाने की जरूरत नहीं है, बुक जितना ज्यादा रहता है पढ़ने में मन कम लगता है, एक दो बुक रखो ज्यादा अच्छे से पढ़ो। सिक्स सेवन एट को अच्छे से पढ़िए, ठीक है। सिक्स सेवन एट मेंस में भी काम आएगा, उसके बाद नाइन टेन, then आपको इलेवन ट्वेल्व, है कि नहीं। हाँ, अब आते हैं ज्योग्राफी, आप लोग अपना फेवरेट सब्जेक्ट। सबसे पहले ज्योग्राफी के लिए आप लोग को एक एटलस चाहिए होता है। देखो मैं एटलस का फोटो लगाना भूल गया, ऑक्सफोर्ड का एटलस होता है, मैं क्लास में आप लोग को दे दूंगा, है ना। जैसे कल स्टार्ट हो रहा है क्लास, आप लोग का प्रथम बैच स्टार्ट हो रहा है कल से, आ, तो मैं कल से हिस्ट्री स्टार्ट हो रहा है, तो मैं आप लोग को क्या करूंगा कि उसमें बता दूंगा बीच में जब ज्योग्राफी स्टार्ट होने वाला होगा ना, तो दस पंद्रह दिन पहले बता दूंगा, सभी लोग उस एटलस को ले लीजिएगा, क्योंकि मैं एटलस से पढ़ाता हूं, आप लोग को भी पता होगा। तो जब एटलस से हम लोग पढ़ेंगे ना, तो जब एटलस से पढ़ेंगे तो चीजें आपको बहुत क्लियर होने लगी। ज्योग्राफी में आपको जो पार्ट होता है वो होता है सबसे पहले फिजिकल ज्योग्राफी, इंडियन, वर्ल्ड, कई लोग वर्ल्ड को ही फिजिकल में डाल देते हैं, ठीक है। ये आपको होता है मेंस का, ये किसका टॉपिक है, ये आपको प्रॉपर तरीके से मेंस है, ये ये pre plus mains, specially pre ज्यादा, ये भी आपको प्री प्लस मेंस, प्री जाता, और ये आपको सब में अप्लीकेबल होता है। मतलब आप ह्यूमन ज्योग्राफी पढ़ोगे तो आपको यहाँ पर चीजें ये पता होगी तो बहुत अच्छे तरीके से कर लीजिएगा। इंडियन पढ़िएगा तो मैपिंग का जो है आपको यहाँ पर, क्योंकि ये मैं मैप से पढ़ाता हूँ आप लोगों को, ठीक है। और जब आप आईआर वगैरह भी पढ़ोगे ना, इंटरनेशनल रिलेशन वगैरह, तब भी देखोगे ना कि आप लोग यहाँ पर वर्ल्ड का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होगा। तो इसके लिए ज्योग्राफी के लिए तो आपको ऐसे ही परेशान नहीं होना है, है कि नहीं। हाँ सर, टू पॉइंट वाले को एक्सेस मिलेगा मैपिंग के क्लास में। देखिए भाई, ये तो मेरे हाथ में नहीं है, मैं टीम से रिक्वेस्ट ही करूंगा कि जब मैं मैप स्टार्ट करूंगा तो बोल दूंगा कि भाई टू पॉइंट ओ को भी आ, दे दीजिएगा एक्सेस, है ना। ये मैं टीम से मतलब रिक्वेस्ट ही कर सकता हूँ हम्म कि मैपिंग के क्लास को एक्सेस देने के लिए, ठीक है। बाकी अब टीम की मर्जी।
तो मैप जो रहेगा, जब मैप मैं स्टार्ट करूंगा तो मैं पहले से ही बता दूंगा, ठीक है, कि कैसे चीजों को हम लोग करेंगे। और मैप के क्लासेस बहुत शानदार होंगे, don't worry आप लोग को, चूंकि अब यहाँ पर आपको डिजिटल बोर्ड में ही होगा क्लास, तो यहाँ पर चीजें और ज्यादा आपको क्लियर लगेंगी। क्लियर? ज्योग्राफी में मैप की क्लास की बात कर रहे हैं वो। अब बुक कौन सा फॉलो करें, तो देखो एनसीईआरटी दिख रहा है सभी को, ये एनसीईआरटी का है आप लोग को, ये है इलेवन ट्वेल्थ का एनसीईआरटी, ये आपको मेंस के लिए प्रॉपर है और ये प्री के लिए। इसके पहले आपको कौन सा लेना है, सिक्स सेवन एट पढ़िए, फिर आप नाइन टेंथ पढ़िए, तब जाकर इलेवन ट्वेल्थ पढ़िए, ठीक है। फिर पहले इलेवन फिर ट्वेल्व। क्लियर? एनसीईआरटी पढ़ना जरूरी है सर। देखो ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, you are a good question, but your question not hurt me. <laughs> देखो एनसीईआरटी से एक बेस बनता है, समझिएगा चीजों को। मैंने क्या कहा कि शिक्षक कैसे पढ़ाते हैं, उनके नोट्स क्या होते हैं, वो डिपेंड करता है शिक्षक। जैसे मेरे नोट्स को देखिएगा तो एनसीईआरटी के कंटेंट होते हैं, है ना, एनसीईआरटी के कंटेंट उसमें होंगे, लेकिन हो सकता है कि कोई और शिक्षक हो, उनका पढ़ाने का तरीका हो सकता है उनके एनसीईआरटी कंटेंट नहीं होंगे, तो नहीं होंगे तो आपको तो एनसीईआरटी पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि देखिएगा कि बिहार टीचर के एग्जाम में सीधा एनसीईआरटी वाला लाइन उठा दे रहा है, है ना। इसके अलावा आपको देखिएगा कि कई सारे एग्जाम में सीधा एनसीईआरटी का क्वेश्चन उठा दे रहा है। तो एनसीईआरटी तो इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी एक बेस है, एक होता है ना जड़, वो आपको बना देता है। मतलब एनसीईआरटी इंपॉर्टेंट है कहने का मतलब है। ऑप्शनल को लेकर मैं एक दिन अलग ही बात करूंगा, हिस्ट्री और ज्योग्राफी ऑप्शनल। एक मेरा क्लास आएगा हिस्ट्री ऑप्शनल पे, एक मेरा क्लास आएगा ज्योग्राफी ऑप्शनल पे। हम्म, आपका sir ji almost ditto paper छाप देता है bpsc का। <laughs> डिट्टो पेपर देखो आप लोग जैसे कहते हैं ना सर आपसे आपके पढ़ाने के क्वेश्चंस आते हैं, जैसे आज भी कई बच्चा, दो चार बच्चा कि सर आपके क्वेश्चंस आए थे लेकिन दूसरे में दिक्कत हो रहा है। देखो मेरे इसलिए आता है ना कि मैं क्या करता हूँ, एक ओवरऑल पढ़ाता हूँ, है ना, जहां पर चीजों को आपको चाहिए होता है उसको मैं सीधा आपको क्या करता हूँ पढ़ा देता हूँ। कहाँ से पूछेगा, कहाँ पर जा सकता है bpsc. <laughs> मेरे नोट्स के कंटेंट में आपको एनसीईआरटी भी रहता है, आपको बेसिक बुक्स भी रहते हैं, थोड़ा सा स्टैंडर्ड बुक है जहां आपको जरूरत है वहां पर, ऑप्शनल के लिए नहीं, जीएस की बात कर रहा हूं। तो कहां से पूछेगा, इसलिए तो मेरा नोट्स इतने मोटे मोटे होते हैं कि एक बार अच्छे से पढ़ लो अच्छे से। कल साढ़े सात बजे मेरा क्लास स्टार्ट है, क्लियर। इसके अलावा प्री के लिए एक अच्छी पुस्तक है महेश वर्णवाल।
महेश वर्णवाल की ये वाली पुस्तक लेना, क्या है, एक समग्र अध्ययन। एनसीईआरटी वाला आता है महेश वर्णवाल की, वो मत उठा लेना। महेश वर्णवाल की एक एनसीईआरटी की आती है, वो मत उठाइएगा। क्लियर? महेश वर्णवाल के एनसीईआरटी वाला नहीं उठाना, महेश वर्णवाला का ये एक समग्र अध्ययन आता है, वो उठाइएगा। एक चीज और ध्यान रखिएगा, साइंस टेक की एक बुक आती है स्पेक्ट्रम की, चाहे तो आप लोग वो भी हेल्प ले सकते हैं। साइंस टेक में स्पेक्ट्रम की बुक आती है, लेकिन वो थोड़ा सा वास्ट होता है, चाहे तो आप लोग पढ़ सकते हैं, चूंकि अभी टाइम है। अब, अब आपके ये टीचर डिपेंड करेंगे कि आपके टीचर क्या बोलते हैं, ठीक है, जो साइंस आपको पढ़ाएंगे या फिर आप जहां से गाइड ले रहे हैं, ठीक है। आप लोग चाहें तो स्पेक्ट्रम की बुक ले सकते हैं साइंस टेक की। मैं आज थोड़ा सा वो देख रहा था कि साइंस टेक के लिए आप लोगों को कौन सा है वो करूं, तो ये प्री के लिए अच्छा है, मेंस के लिए नहीं है। प्री है अच्छा है, मेंस के लिए ये पुस्तक नहीं है। क्लियर भाई? बच्चों का जो भी है टीम से है, थोड़ा सा बच्चों का कुछ कुछ क्वेश्चंस है, मुझे इसके बारे में जानकारी नहीं है, नोट्स के बारे में कि किस लैंग्वेज में मिलता क्या है, तो प्लीज़ आप उनको देख लीजिए। बाइलिंगुअल सक्षम बैच है, लेकिन सक्षम बैच में मैं सब कुछ नहीं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, उसमें थोड़ा सा हो सकता है ज्योग्राफी नहीं तो मैं वो भी उसमें नहीं करवाऊंगा। पॉलिटी सबसे बेस्ट है, इससे बेस्ट कुछ नहीं है। लक्ष्मीकांत पढ़िए, इससे बेस्ट पॉलिटी में कुछ नहीं है। बाकी जो आपके शिक्षक पढ़ाएंगे वो पढ़िए, बहुत ज़्यादा पॉलिटी में करने की जरूरत नहीं है। थोड़ा सा करंट इश्यूज आ रहे हैं आजकल आपके मेंस में, और ये आपको इससे बेस्ट कुछ नहीं है पॉलिटी में। हम्म। अरे एनसीईआरटी पढ़ लेना, अभी हमारे पास समय है ना, पढ़ लेना एनसीईआरटी, क्या दिक्कत है, एनसीईआरटी पढ़ लीजिएगा, क्या दिक्कत है। अब आते हैं इकोनॉमिक्स। इकोनॉमिक्स देखो, सबसे पहले तो इकोनॉमिक्स का सबसे देखो, इकोनॉमिक्स आप लोग भागते हैं, इकोनॉमिक्स आप लोग क्या करते हैं, भागते हैं। कल से देखो, कल जो प्रथम बैच स्टार्ट है उसमें दो क्लासेज होंगी। मॉर्निंग क्लासेस शायद ग्यारह से है, वो आपको पॉलिटी स्टार्ट होगा शायद, मुझे बहुत नहीं आइडिया है टाइमिंग इसका, शायद ग्यारह से एक है। मेरा साढ़े सात से हिस्ट्री है, फ्री है, सब कुछ देख लेना। पीडब्ल्यू की तो खासियत है, शुरुआत की तीन क्लासेस फ्री है, देख लेना कैसा क्लास चल रहा है, सबसे बेस्ट। कल तो पूरा डिटेल्स बात करूंगा मैं हिस्ट्री पे, एक एक चीजों को, कल इंट्रोडक्शन ही क्लास है।
इकोनॉमिक्स, अब आते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। इकोनॉमिक्स में आप लोग भाग जाते हैं, भाग जाते हैं कि नहीं? लेकिन इस बार क्या हुआ, इकोनॉमिक्स आपके पीछे भागा और रेस में कई बच्चों से आगे भी निकल गया। इकोनॉमिक्स हुआ ही हुआ ना, पीछे भागा लेकिन रेस में कई बच्चों से आगे भी निकल गया। क्यों निकला आगे भाई? तो इसलिए निकला आगे क्योंकि आप लोग इकोनॉमिक्स से भागते हैं। अभी अब आपके पास समय है, अब इस समय को क्या करना है, यूटिलाइज। अब आपके पास देखो क्या होता है ना कि हमारे पास जब समय होता है ना तो हम उसका महत्व नहीं समझते हैं। लगेगा कि एक लंबा जो गैप है, बहुत समय है, बहुत समय, इसको पढ़ लेंगे पढ़ लेंगे। लेकिन क्या होता है ना कि वो समय इतना तेजी से बीतता है आपको पता भी नहीं चलेगा। और फिर जब आपको एक आध महीना बचा होगा तो आपको लगेगा कि यार मैंने इकोनॉमिक्स नहीं अच्छे से पढ़ा, मैंने पॉलिटी भी वैसे ही कर दिया, है ना, कि जो लास्ट टाइम जो एग्जाम के समय तक स्थिति थी वही स्थिति अभी भी है। क्यों? क्योंकि आपने पहले के समय को यूटिलाइज नहीं किया। bpsc ने आपको मौका दिया लेकिन उस मौके को आप भुना नहीं सके। तो करना क्या है कि आपको इकोनॉमिक्स का फाउंडेशन को अच्छे से पढ़िए। मान लो कि आप क्लासेस कर रहे थे तो ठीक है, नहीं भी कर रहे हैं तो किसी के नोट या कहीं से भी कीजिए, और एकदम बेसिक बुक जो इकोनॉमिक्स के होते हैं उसको पकड़िए। आपको फोटो दिया हुआ है एनसीईआरटी के, तो आपका अपना नोट्स प्लस बेसिक बुक इसको बहुत अच्छे से कीजिए, है ना। ये एक रमेश सिंह की बुक पुस्तक आती है, बहुत अच्छी पुस्तक है, आप चाहें तो उसको फॉलो कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले मैं कहूंगा कि आप अपने शिक्षक से बात कीजिए और इस एनसीईआरटी बुक को फॉलो कीजिए, क्योंकि इकोनॉमिक्स से भागो मत। इकोनॉमिक्स एक बहुत ही प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, मतलब कि अगर इसको पढ़ाने वाले हो तो बहुत मजेदार सब्जेक्ट भी है। इसके टर्म्स हैं, बस उसको वो समझ में नहीं आता, इसलिए आपको इकोनॉमिक्स नहीं समझ में आता। वो टर्म समझ लोगे तो चीजें आपको समझ में आ जाएंगी। वो टर्म्स कहाँ समझोगे? एनसीईआरटी में समझोगे, फाउंडेशन में। तो जब भी एनसी आपको इकोनॉमिक्स की क्लासेज हो बहुत अच्छे से कीजिए और डिटेल्स में कीजिए, ताकि ये ना लगे। तो इकोनॉमिक्स करने से क्या होगा ना कि बजट समझ में आएगा। बहुत लोग बजट से भी क्यों भागते हैं कि भाई बजट नहीं पढ़ना है, बहुत डाटा डाटा नहीं रहता है उनको, जीएनपी, जीडीपी, राजस्व घाटा, प्राथमिक घाटा समझ ही नहीं आता है। वो आएगा तो उनको यहां पर दिक्कत ही नहीं होगा कि what is राजस्व आपको, है ना, यस। तो ध्यान रखिएगा। तो आप लोग को यहां पर इकोनॉमिक्स ऑलवेज इंपॉर्टेंट, इकोनॉमिक्स को फॉलो कीजिए, फाउंडेशन को फॉलो कीजिए, क्योंकि फाउंडेशन अगर पढ़ लीजिएगा तो प्री के साथ साथ मेंस में, क्यों? क्योंकि मेंस में आपको इकोनॉमिक्स के साथ साथ ज्योग्राफी को जो कनेक्ट करता है करंट से, वो उसी समय आप पढ़ बना सकते हैं, उसी समय उसको सॉल्व कर सकते हैं, जब आपको एक अच्छी नॉलेज होगी, पकड़ होगी इकोनॉमिक्स पे। तो इकोनॉमिक्स आपके मेंस पार्ट टू यानी आपको पेपर टू में बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। तो इकोनॉमिक्स को भी उसी तरीके से पढ़िए, पकड़िए, भागो मत। ये सोचिए कि आप लोग लकी हैं कि आपको एक टाइम मिल गया, नहीं तो जो 69 दिए उनको टाइम कहां मिला था? 69 वालों कहां टाइम मिला, 68 वालों कहां टाइम मिला? हाँ, नोटिफिकेशन निकला है, दो महीना के बाद एग्जाम है, आप लोग तो जो पुराने बच्चे हो तो जान ही रहे होंगे। आप लोग को टाइम मिला है, इसको यूटिलाइज कीजिए। ये मत सोचिए कि 30 सितंबर, ये सोचिए कि बस 30 ही सितंबर। तो जब इस चीज को लेकर सोचोगे ना तो चीजों को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ोगे और समय का वैल्यू जो है उसको आप लोग समझिएगा। तो इकोनॉमिक्स को आप लोग को ये करना है, क्लियर। तो ये ओवरऑल एक स्ट्रेटजी है। ऐसे को लेकर क्या करना है समझिएगा। ऐसे हम लोग क्या कर सकते हैं, ऐसे को लेकर सिंपल सा एक चीज है कि कुछ मार्केट में आपको, अ, कई सारे मैगजीन आते हैं, ठीक है। प्रतियोगिता दर्पण में देखिएगा कि पीछे ऐसे लिखा रहता है। इसके अलावा आपको bpsc Wallah यानी हम लोग भी आपको कंटेंट प्रोवाइड करते हैं एसे का, ठीक है। तो वहां से चीजों को पढ़िए। और एसे आप एक दिन में नहीं सीख सकते हैं, एसे सीखने के लिए हमेशा प्रैक्टिस की जरूरत होती है। तो एसे को प्रैक्टिस करो। जैसे मान लो क्वेश्चन आया 68 में, तो 68 में आप लोगों को क्या करना है, 68 में एसे को लेकर आप लोगों को करना है कि आप उसको बनाइए कि आपसे बन रहा है कि नहीं, ठीक है। आप चेक करवाइए, मुझसे करवाइए, टीम से करवाइए, कई लोग हैं जो आपको चेक करेंगे। इसके अलावा आपको एसे को लेकर फ्लो चार्ट में बनाओ कि क्या-क्या डायमेंशन आ सकते हैं। ऐसे कुछ नहीं, ऐसे है कि आपकी समझ की कि कैसा आपका समझ है, कैसा समझ नहीं है, समझ रहे हैं। बस ऐसे आपको वही करना है। आप कितने डायमेंशन में सोच सकते हैं, ऐसे आपका वही खेल है। प्रैक्टिस कीजिए। अब आप लोग कहते हैं कि सर मेंस कैसे करें, मेंस कैसे करें। आप लोग के दिमाग में एक चीज होता है ना कि सर मेंस कैसे करें, मेंस कैसे करें, है ना, मेंस आंसर राइटिंग कैसे करें। एक बहुत ही नॉर्मल आप लोग के बीच में प्रश्न होता है आंसर राइटिंग। अब एक चीज बताइए आप लोग, मैं एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछता हूं, आप लोग उसका आंसर दीजिएगा, जो पुराने बच्चे, मैं नए बच्चों को नहीं बोल रहा हूं, कि आप लोग में से कितने बच्चे, जैसे अभी bpsc का, मैं bpsc Wallah का आपको पर डे आंसर राइटिंग होता है, मैं भेजता हूं ग्रुप में, कितने बच्चे लिख कर दिखाते हो, कोशिश भी करते हो उस पर, हालांकि मैं आंसर उसको प्रोवाइड कर देता हूं अगले ही कुछ समय, लेकिन क्या आप उसको लिखते हो, नहीं लिखते हो, जबकि आपके पास अभी समय भी है। तो भाई जब तक से एक चीज समझिएगा कि जब तक से आप प्रैक्टिस, एंड ये क्या है, प्रैक्टिस का चीज है, जब तक से आप प्रैक्टिस नहीं कीजिएगा कुछ नहीं होना है। जब तक से आप प्रैक्टिस नहीं कीजिएगा आपको नहीं होना है। तो आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कीजिए, निबंध का प्रैक्टिस कीजिए और चेक कराइए। भैया देखो एक चीज समझ लीजिए, जितना रगड़ोगे उतना क्या होगा, चमकोगे, हीरे की तरह बनिए। हाँ, रगड़िए खुद को, चमकिए, तभी होता है। ये सब ऐसे एग्जाम है कि आपको आराम से लेटे लेटे नहीं निकलता है।
ठीक है, तो लिखते हैं तो मुझे दो, मुझे कैसे पता चलेगा कि लिखते हैं। चलो ठीक है, आप वरुण सर को या कोई भी अन्य सर को देता है। मैं जैसे अपने ग्रुप की बात कर रहा हूं, वहां पर जो मैं आप लोग का मेरा टेलीग्राम का ग्रुप है अभय सर पीडब्ल्यू, चाहे तो आप लोग इसमें ऐड हो जाएगा, अभय सर पीडब्ल्यू टेलीग्राम, इसी में मैं देता हूं, इसमें मेरे सब आएंगे। जैसे अभी आपको साढ़े दस बजे एक आपको बहुत अच्छा मैं बताऊंगा, आ, जो अठहत्तर सांसद अभी निलंबित हुए थे, है ना। अरे ये आंसर राइटिंग लिखा हुआ है और कुछ नहीं लिखा हुआ है, क्लियर। तो इसके लिए आप लोग को वर्कआउट करो, अभय सर पीडब्ल्यू सर्च कीजिए टेलीग्राम पे, इसको फॉलो कीजिए, बाकी ए टू जेड अपडेट है। तो ये कंप्लीट एक स्ट्रेटेजिक वीडियो था कि कैसे स्ट्रेटजी बनाए, क्या बनाए। अब कोई प्रश्न है आप लोग के बीच में तो बताइए, एनी क्वेश्चंस प्यारे बच्चों, होनहार बच्चों। हम्म ठीक है, आप छोड़ो छोड़ो कल की बातें, कल की बात पुरानी है ना, हम आज से देंगे, आज से शुरू कर देना आंसर राइटिंग, छोड़ो कल का परसों। हम्म चेक मुझे दे दीजिएगा, ज्ञान प्लस मस्ती, है ना। क्लियर? कोई क्वेश्चन आप लोग का है तो बताइए। न्यूज़पेपर कैसे, कौन सा पढ़े? न्यूज़पेपर एवरी डे पढ़िए। इंग्लिश में आप चाहे हिंदू, आप इंडियन एक्सप्रेस, हिंदी में आप दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण वो पढ़िए। शुरुआत पेज जरूर पढ़ा कीजिए, पढ़ सकते हैं सैयद रुबाब, कोई दिक्कत नहीं है सैयदा। लूसेंट अभी मत पढ़ो, इसलिए तो मैंने लूसेंट का पिक नहीं डाला अभी, लूसेंट मत, टाइम है ना आपके पास, एनसीईआरटी पढ़िए। नहीं मैं अपना क्लास सुबह में नहीं ले सकता, सुबह में बहुत बिजी रहता हूँ भाई, आप लोगों को पता है योगा वोगा करता रहता हूँ ना मैं, तो कैसे सुबह का टाइम ले लूँ, सुबह योगा चलता है मेरा। सर आप बुक तो बता दीजिए, दिए पचास साठ, पचास साठ मैंने बुक बता दिया। अच्छे से देखिए क्लास को शुरू थी, इंटरव्यू करवाया ना मैंने, इंटरव्यू हुआ पटना में भी होगा इस बार का ना, मॉक इंटरव्यू, यस पटना में आप लोग को अपडेट दे दिया जाएगा। फ्रंट पेज कीजिए, थोड़ा आपको जो आर्थिकी पेज होता है वो करो, है ना, स्पोर्ट्स पेज को कीजिए, थोड़ा सा नेशनल इंटरनेशनल को कीजिए, हो जाएगा। रीड पेपर को कैसे, मतलब पेपर कैसे पढ़े, ये बहुत देखो, ये नॉर्मल देखो ना कि कैसे तुम लोग का इंपॉर्टेंट है, क्या आप लोग का इंपॉर्टेंट है। जैसे मैं आज देख रहा था कुछ दिन पहले का न्यूज, उसमें दिया हुआ है चंपारण में तेंदुए ने चार बकरी को खाया, है ना। तो क्या ये सब न्यूज आपके लिए इंपॉर्टेंट है? तेंदुआ ने बकरी को खा लिया, तेंदुआ के साथ, अब वो इंटरेस्ट से पढ़ेंगे, अरे तेंदुआ बकरी को खा गया तो पढ़ा जाए यार, मजा आएगा। तो वो सब आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं। देखिए कि भाई मोदी जी गए, कतर तो क्या हुआ, गया अमेरिका वहां पर क्या हुआ, है ना। मेरा क्लास का टाइम साढ़े सात बजे है, साढ़े सात बजे यही है आपको, यही बैच कर रहे थे ना हम लोग हिंदी मीडियम में, तो यही है। क्या पढ़ सकते हैं भाई, बिल्कुल पढ़ सकते हैं। करंट अफेयर के लिए आप प्रतियोगिता दर्पण पढ़िए। हाँ, एनसीईआरटी पढ़ने का जो तरीका, देखो एनसीईआरटी में क्या होता है, देखिए एनसीईआरटी में आप लोग को क्या करना है, एनसीईआरटी में आप लोगों को क्या करना है, सिंपल समझिएगा कि आप लोग जो, जब मान लो एक चैप्टर खत्म हो गया है ना, चैप्टर वन, तो उसका केवल ऑब्जेक्टिव नहीं बनाना है, सब्जेक्टिव भी बनाना है, ठीक है। तो वो टीम से बात कर लीजिएगा राकेश, है ना। तो चलिए, मुझे लगता है कि सब आप लोग का कंफ्यूजन दूर हो गया होगा, और क्लास को लाइक शेयर कर दीजिए। साढ़े दस बजे फिर से मिलते हैं हम लोग, साढ़े दस बजे फिर से मिलते हैं नए सेशन के साथ, दस मिनट का करंट वीडियो जो कि आपको मेंस में भी काम आएगा bpsc Wallah पे। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।